गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के द हिंदू एडिटोरियल वोकैबुलरी की। पहले एडिटोरियल का हेडिंग आप देख सकते हैं। पहला वर्ड है पहले एडिटोरियल से प्रीडिसेसर। प्रीडिसेसर वह अधिकारी होता है जो पहले उस पद पर रह चुका होता है, काम कर चुका होता है, उसे बोला जाता है पूर्ववर्ती अधिकारी और इंग्लिश में बोला जाएगा प्रीडिसेसर। प्रीडिसेसर के सिनोनिम से प्रीकर्सर, एंटीसीडेंट, फोरबेयर, हार्बिंजर। एंटोनिम से सक्सेसर, डिसिडेंट, चाइल्ड और फॉलोअर। एग्जाम्पल है he mention that he learned everything he knew from his predecessor. तो कोई व्यक्ति ये बात कर रहा है कि उसने जो भी, जो भी कुछ सीखा है वो अपने पूर्व पहले जो उस पद पर विद्यमान अधिकारी था या पहले जो व्यक्ति था उस सीट पर, उससे उसने वो सारी चीज़ें जो है वो सीखी हैं। अगला हमारा शब्द है क्लेरिक। क्लेरिक यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। क्लेरिक होता है धार्मिक नेता या फिर हम बोल सकते हैं पुजारी या पादरी जो चर्च में होते हैं या फिर मस्जिद में जो होते हैं उन्हें बोला जाता है क्लेरिक। सिनोनिम से प्रीस्ट, प्रीचर, फादर और चर्चमैन। एंटोनिम से सिस्टर और एथीस्ट। एग्जाम्पल है his grandfather was a Muslim cleric. तो कोई व्यक्ति ये बात कर रहा है कि उसके जो ग्रैंडफादर थे वो एक मुस्लिम मतलब क्लेरिक, क्लेरिक थे, वो धार्मिक नेता थे, मुस्लिम एक धार्मिक नेता थे या पुजारी मतलब पुजारी थे। इमाम या मोमडन मतलब इमाम, मुस्लिम इम, उनको बोला जाता है इमाम। पुजारी हिंदू पुजारी और ईसाई में होता है पादरी और या फिर धार्मिक नेता, दैट इज कॉल्ड क्लेरिक। अगला हमारा शब्द है क्रीडेंस। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। क्रीडेंस का मतलब होता है किसी चीज़ में के प्रति हमारा बहुत ज़्यादा विश्वास है, विश्वास हम बिलीव करते हैं किसी चीज़ में, विश्वसनीयता हो रहा, उसे बोला जाता है क्रीडेंस। सिनोनिम से ट्रस्ट, बिलीफ, फेथ और कॉन्फिडेंस। एंटोनिम से डिसट्रस्ट, डिसबिलीफ, अनसर्टेनिटी और डाउट। एग्जाम्पल है her tears give more credence to the story. तो कोई महिला किसी तरह की कोई कहानी सुना रही थी अपनी, मतलब आप बीती सुना रही थी, तो मतलब वो सुनाते हुए इमोशनल हो गई, तो उसके आंसू जो थे वो उसकी कहानी को मतलब रियलिटी में कन्वर्ट कर रहे थे, उसके मोर काफ़ी ज़्यादा विश्वसनीयता बढ़ रही थी उसके आंसुओं से उसकी कहानी की। अगला हमारा शब्द है मिस्टीरियस। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ। मिस्टीरियस का मतलब होता है रहस्यपूर्ण होना, एकदम से स्ट्रेंज, विचित्र होना, कोई चीज़ गूढ़ होना, उसे बोला जाता है मिस्टीरियस। सिनोनिम से ऑब्सक्योर, स्ट्रेंज, सीक्रेट, मिस्टिक और परप्लेक्सिंग। एंटोनिम से ऑब्वियस, क्लियर, एविडेंट, प्लेन और अपरेंट। एग्जाम्पल है he died in mysterious circumstances. तो किसी व्यक्ति की बात हो रही है कि उसकी मृत्यु बड़े ही रहस्यपूर्ण तरीके से, कारणों से हुई। अगला हमारा शब्द है हायरार्की। हायरार्की यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है वर्ड। हायरार्की का मतलब होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की बात की जा रही है, उसमें निम्न स्तर से लेकर उच्च स्तर में जो श्रेणीबद्ध एक पोजीशन होती है।
निम्न उच्च क्रम या श्रेणीबद्ध प्रणाली, उसे बोला जाता है हायरार्की। हायरार्की के सिनोनिम से ऑर्डर, रैंकिंग, स्केल, ग्रेडिंग और सीक्वेंस। एंटोनिम से मेहेम, टर्मोइल, डिसऑर्डर और मेस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, like most other American companies with a rigid hierarchy, workers and managers had strictly defined duties. तो ये किसी कंपनी की बात की जा रही है कि दूसरी अमेरिकी कंपनियों की तरह इस कंपनी में भी जो वर्कर्स और जो मैनेजर्स है उनकी जो ड्यूटीज़ थी वो बिल्कुल से डिफाइन, स्ट्रिक्टली डिफाइन जो की गई थी कि किसे क्या कार्य करना है। यहाँ पे इमेज में आप देख सकते हैं हायरार्की का मतलब होता है जिससे आर्मी की बात लेते हैं, पहले सिपाही होता है जीडी जिसको जनरल ड्यूटी वाला सिपाही बोलते हैं, फिर लांस नायक होता है, फिर नायक होता है। तो इस तरह से पद जो ऊपर ऊपर बढ़ते जाते हैं तो उस श्रेणीबद्ध प्रणाली को बोला जाता है हायरार्की। नेक्स्ट हमारा वर्ड है रिजीम। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। रिजीम का मतलब होता है किसी तरह का एडमिनिस्ट्रेशन, शासन व्यवस्था या शासन प्रणाली। ये बहुत बार रिपीट हो चुका है वर्ड रिजीम। अगला हमारा शब्द है कन्फ्लिक्ट। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। कन्फ्लिक्ट का मतलब होता है आपस में किसी बात को लेकर अनबन होना, टकराव होना, संघर्ष होना या युद्ध की स्थिति, उसे बोला जाता है कन्फ्लिक्ट। ये भी इजी है वर्ड। नेक्स्ट हमारा वर्ड है वेटरन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। वेटरन का मतलब होता है जिसे अपने क्षेत्र में बहुत ज़्यादा अनुभव प्राप्त हो, उस व्यक्ति को बोला जाता है वेटरन। वैसे ज़्यादातर ये वर्ड सैनिकों के सेंस में यूज़ होता है, वेटरन सोल्जर, उनके कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ होता है। बाकी मैंने बता ही दिया आपको, अपनी फील्ड में महारत जिसे हासिल हो ऐसे व्यक्तियों को बोला जाता है वेटरन। अगला हमारा शब्द एस्केलेशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ। एस्केलेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ में बढ़ोतरी होना, बड़ी तेजी के साथ वृद्धि होना, उसे बोला जाता है एस्केलेशन। सिनोनिम से इंक्रीज, राइज, ग्रोथ, अपसर्ज और एक्सपांशन। एंटोनिम से डिक्रीज, रिडक्शन, डिक्लाइन और अबेट। एग्जांपल है एन एस्केलेशन ऑफ वायलेंस। तो किसी तरह की हिंसा में बढ़ोतरी की बात कही गई है कि हिंसा लगातार बढ़ ही रही है। अगला हमारा शब्द है एमिड। यहाँ पे प्रेपोजिशन की तरह वर्ड यूज हुआ है, बहुत बार ये रिपीट हो चुका है वर्ड। एमिड का भी मतलब होता है किसी भी काम के बीच में, के दौरान, के मध्य में हम बात कर रहे हैं, उसे बोला जाता है एमिड। अगला हमारा शब्द है आफ्टरमैथ। आफ्टरमैथ का मतलब होता है किसी तरह की कोई घटना घटी है तो उसके बाद जो आने वाले परिणाम होते हैं, जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं, इफेक्ट, आउटकम्स, उन्हें बोला जाता है आफ्टरमैथ। सिनोनिम से कॉन्सिक्वेंस, इफेक्ट, आउटकम, वेक। एंटोनिम से एंटीसीडेंट, कॉज, प्रोलॉग और रीजन। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, डेनिजेंस। डेनिजेंस होता है कहीं के निवासी, किसी जगह के जो वहाँ रहता है, निवासी, रहने वाला व्यक्ति, नागरिक। The denizens of Mumbai showed resilience in the aftermath of heavy floods. तो मुंबई की बात की गई है कि मुंबई में भारी बाढ़ आने के कारण भी वहाँ के जो नागरिक हैं उन्होंने एकदम से मजबूती के साथ उसके साथ मतलब लड़ने का भरसक प्रयत्न किया और उससे मतलब उन चीज़ों से वो बाहर आए, लड़ा उन्होंने फ्लड्स के साथ, फिर भी ओवरकम किया अपनी सिचुएशन को। अगला हमारा शब्द है पैरिश। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। पैरिश का मतलब होता है किसी भी चीज़ का तबाह हो जाना, नष्ट कर देना किसी को बुरी तरह से, उसे बोला जाता है पैरिश। या फिर एक्सपायर हो जाना किसी का, that is called perish, totally destroyed. Synonym से एक्सपायर, डिजीज, पास, डाई और एग्जिट। एंटोनिम से सर्वाइव, एग्जिट, एग्जिस्ट, लाइव और अपीयर। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, thousands perished in the war. तो किसी युद्ध की बात हो रही है कि उस युद्ध में बहुत सारे लोग जो है वो मारे गए। अगला हमारा शब्द है कॉन्सिक्वेंसेज। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। आफ्टर मैथ का सिनोनिम्स भी ये था वर्ड कॉन्सिक्वेंसेज। कॉन्सिक्वेंसेज का भी वही मतलब होता है कि किए गए काम के क्या रिजल्ट आएंगे, क्या आउटकम्स आएंगे, क्या नतीजे आएंगे, या फिर इंपॉर्टेंस की सेंस में भी इस वर्ड का कई बार यूज हो जाता है कॉन्सिक्वेंसेज का। सिनोनिम्स है इम्पैक्ट, इफेक्ट, रिजल्ट और आउटकम्स। एंटोनिम्स है एंटीसीडेंट्स, बिगिनिंग, ओरिजिन और रीजन। एग्जाम्पल है many people may lose their jobs as a consequence of recent poor sales. तो ये बात कही गई कि हाल ही में जो बिक्री में है बहुत ज़्यादा गिरावट आई है, जिसके कारण काफ़ी सारे लोग जो है अपनी नौकरी से उन्हें हाथ धोना पड़ सकता है। अगला हमारा शब्द है आयरॉनिकली। यहाँ पे एडवर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। आयरॉनिकली होता है व्यंग्यपूर्ण तरीके से कोई घटना घटना या उल्टे तरीके से, कॉन्ट्रेरी वे में कोई जैसा सोचा ना हो तो वैसा हो जाए। देखिए आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं, बस पे लिखा ही है कि सेफ्टी बीइंग्स विद you, और ये मतलब एक्सीडेंट हो रहा है यहाँ पे, तो ये मतलब विडंबनात्मक चीज़ है, व्यंग्यपूर्ण चीज़ है। That is called ironically. Next हमारा वर्ड है स्टर्न। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। स्टर्न का मतलब होता है कठोर सख्ती के साथ पेश आना, गंभीरता के साथ पेश आना, एकदम से स्ट्रिक्टली मैनर में पेश आना, निर्दयी होना, कठोरतापूर्वक व्यवहार करना, उसे बोला जाता है स्टर्न। सिनोनिम से सवियर, हार्श, हार्ड और स्ट्रिक्ट। एंटोनिम से काइंड, इजी, फ्लेक्सिबल और टॉलेंट। एग्जाम्पल है Maharashtra CM gave stern warning to lockdown violators. तो महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री है उन्होंने इस तरह से ये वक्तव्य किया है, बात कही है कि जो लॉकडाउन वॉयलेटर्स हैं, यदि कोई इसका उल्लंघन करता है तो उनके प्रति कड़े कदम, कड़ी कार्रवाई, कठोर कदम उठाए जाएंगे। अगला हमारा शब्द है अस्वेज्ड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। अस्वेज्ड का मतलब होता है कोई किसी तरह की दुख में है, तकलीफ में है, तो उसको धीमा करना, शांत करना, उसके दुख दर्द को कम करना, या फिर आग बुझाने की सेंस में भी इस वर्ड का यूज होता है। सिनोनिम्स आप देखते हैं अलाइंग, एलिविएटिंग, अपीजिंग और मिटिगेटिंग। एंटोनिम्स है सफरिंग, एक्टिवेटिंग, एजिटेटिंग और अराउजिंग। एग्जाम्पल है the police try to assuage the angry mob. Mob होता है भीड़, तो पुलिस ने ये कोशिश की जो कि आ, मतलब भड़के हुए लोग थे, लोगों की जो भीड़ थी उन्हें गुस्से गुस्से भरी भीड़ थी, उनको शांत करने की पुलिस ने भरसक प्रयत्न किया, कोशिश की। अगला हमारा शब्द है डिसवेड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। डिसवेड का मतलब होता है किसी को कोई काम करने से मना करना या रोकना, उसे बोला गया है डिसवेड। सिनोनिम से deter, discourage, prevent, divert, warn और डॉन्ट। एंटोनिम से परसुएड, एनकरेज, इंड्यूस, अबेट और कंफर्ट। एग्जाम्पल है I try to dissuade her from spending the money but she insisted.
ये कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि मैंने उसे बिल्कुल पैसे खर्च करने के लिए बहुत ज़्यादा मना किया, परंतु फिर भी उसने पैसा खर्च करने की ज़िद की, परंतु मैंने काफ़ी उसको मना किया इस तरह से करने के लिए। अगला हमारा शब्द है कन्फ्रंटेशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज़ हुआ है। कन्फ्रंटेशन का मतलब होता है किसी तरह का अनबन होना, किसी बात को लेकर आपस में असहमति जताना या आपसी लड़ाई झगड़ा होना किसी बात को लेकर, उसे बोला गया है कन्फ्रंटेशन। सिनोनिम्स है कन्फ्लिक्ट, एनकाउंटर, क्लैश और फाइट। एंटोनिम्स एग्रीमेंट, काम, कंसेंसस और पीस। एग्जाम्पल है there was a confrontation between the two tribes. तो किन्हीं दो ट्राइब्स की बात की गई कि उनके बीच में किसी बात को लेकर आपस में अनबन है, असहमति है, मतलब किसी तरह का लड़ाई झगड़ा है। अगला हमारा शब्द है पेरिलस। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। पेरिलस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि संकट से भरी हो, जोखिम से भरी हो, संकटपूर्ण हो, खतरनाक हो, उसे बोला जाता है पेरिलस, जो बिल्कुल से एकदम से जिसमें बहुत सारा खतरा हो, that is called perilous. Synonym से डेंजरस, हैजर्डस, रिस्की और प्रिकेरियस। एंटोनिम से सेफ, हार्मलेस, सिक्योर और बेनिफिशियल। एग्जाम्पल है the road grew even steeper and more perilous. तो किसी सड़क की बात की जा रही है कि सड़क जो है गहराती जा रही थी और बहुत ज़्यादा खतरनाक होती जा रही थी। तो ये लास्ट वर्ड था आज की द हिंदू एडिटोरियल वोकैबुलरी का। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.